नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हिमांशु जैन आज आपसे बात करना चाहता हूँ नाक में पिंपल या नेज़ल वेस्टिबुलाइटिस के बारे में। अगर आपको लगता है कि पिंपल सिर्फ चेहरे पर होते हैं तो आप गलत हैं। कई बार नाक के अंदर भी पिंपल्स हो जाते हैं, जिन्हें लोग फुंसी भी कहते हैं। इसको नेज़ल वेस्टिबुलाइटिस या फॉलिकुलाइटिस भी कहा जाता है। ये स्टेफाइलोकोकस नाम के बैक्टीरिया की वजह से होता है। प्रदूषण, धूल मिट्टी, नाक में बार बार उंगली डालना, नाक के बालों को तोड़ने की वजह से भी ये फुंसी या पिंपल हो जाते हैं। जब आपके नाक के अंदर आप गौर से देखेंगे तो आपको बाल दिखाई देंगे। ये बाल भौं के बालों के जैसे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ मोटे होते हैं। पहली नज़र में आपको लगेगा कि ये नाक के बाल हैं किस लिए। आपकी नाक में लंबे बाल, जिसे विब्रेसी कहते हैं, आपके शरीर की रक्षा प्रणाली का हिस्सा हैं। जब आप सांस लेते हैं तो आपको ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ही नहीं मिलती, आपको धूल, बैक्टीरिया और गंदगी भी मिल रही होती है। नाक के बाल के होने की वजह से शरीर को फ़ायदा होता है, क्योंकि ये हमारे शरीर में गंदगी जाने से रोकते हैं। सांस के साथ धूल मिट्टी भी चली जाती है। अगर हमारे नाक में बाल ना हो तो ये हमारे शरीर में प्रवेश करेंगी और कई बीमारियाँ पैदा कर सकती। लेकिन अगर आपकी नाक में बाल हैं तो गंदगी आपके नाक के बाल में ही जमकर रह जाती है, आपके शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती है। इसलिए नाक में बाल नहीं काटने चाहिए। जैसे पलकें हमारी आँखों को साफ रखती हैं, वैसे ही नाक के बाल हमारी नाक को साफ रखते हैं। नाक में बाल नहीं होंगे तो इन प्रदूषित बैक्टीरिया के कारण हम किसी इन्फेक्शन का शिकार बन सकते हैं। कोई भी बाहर का इन्फेक्शन बिना फिल्टर हुए हमारे फेफड़ों तक जा सकता है और बीमारियां दे सकता है। नाक के बाल फेफड़ों के लिए एक फ़िल्टर का काम करते हैं। नेज़ल वेस्टिबुलाइटिस हो जाए तो आपको क्या-क्या सिम्टम्स आते हैं। नाक पे सूजन आना, लाली होना, नाक के अंदर पिंपल आपको महसूस हो सकता है, नाक के बालों पे थोड़ी सी सूजन भी हो सकती है, नाक में बहुत ज़्यादा परत जमना, दर्द होना और फुंसी होना भी इसके एक सिम्टम्स हैं। क्यों नहीं उखाड़ने चाहिए नाक के बाल?
नाक के ऊपरी हिस्से से शुरू होकर होठों के दोनों कोनों को अगर आप जोड़ें तो एक ट्रायंगल बनता है। ये त्रिकोण या ट्रायंगल चेहरे का डेंजर एरिया है। ये हिस्सा आँखों, नाक और मुँह के आसपास का खास हिस्सा होता है, जो बेहद संवेदनशील होता है। चेहरे के इस हिस्से के पास से शरीर की कई महत्वपूर्ण नसें गुजरती हैं, जो सीधे दिमाग के साथ जुड़ती हैं। इसे डेंजर ट्रायंगल कहा जाता है। इसीलिए आँखों, नाक और मुँह के आसपास की त्वचा स्किन इन्फेक्शन से जल्दी प्रभावित होती हैं और कई बार खतरनाक रूप ले सकती हैं। जैसे ही आप बाल झटके से तोड़ते हैं तो ब्लड वेसल के छेद हो जाते हैं और यही खून बह सकता है या इन्फेक्शन हो सकता है। ऐसे में अगर डेंजर ट्रायंगल के हिस्से में गंभीर इन्फेक्शन हो जाए तो इसे दिमाग की नसों तक इन्फेक्शन पहुँच सकता है और व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। जब infection danger area of face पे हो और इन्फेक्शन अंदर तक जाए तो उसकी वजह से कैवर्नस साइनस थ्रोम्बोसिस या दिमाग का इन्फेक्शन हो सकता है। इसके लिए आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और वो आपको एंटीबायोटिक शुरू करेगा। कैवर्नस साइनस थ्रोम्बोसिस के सिम्टम्स हैं हेडेक, बहुत तेज सिर में दर्द होना, चेहरे पे दर्द होना, बुखार आना, आँखों से धुंधला दिखना, आँखें पे सूजन आना और दिमाग में कंफ्यूजन की स्थिति पैदा हो। नेज़ल वेस्टिबुलाइटिस को ट्रीट करने के लिए आपका डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब कर सकता है। कुछ चीज़ों में वो नाक में मलहम दे सकता है। कभी-कभी आपको गर्म कपड़े से नाक की सिकाई के लिए भी बोला जाए। कुछ केसेस में डॉक्टर इसको चीरा लगाकर ड्रेन करेगा, जिससे कि पस वहाँ से निकल जाए। कभी भी अपने हाथों से पिंपल फोड़ने की कोशिश ना करें। नाक के बाल को काटने का सबसे सही तरीका क्या रहेगा? छोटी कैंची से सावधानी से आप नाक के बाल काट सकते हैं। अगर आपके पास ट्रिमर है तो ट्रिमर का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेज़र हेयर रिमूवल नाक में किया जाता है, बट एक्सपेंसिव होता है और नाक की परत को जला भी सकता है। नेज़ल वेस्टिबुलाइटिस आसानी से ठीक किया जा सकता है। सही समय पर दवाइयाँ शुरू होनी चाहिए। अपने डॉक्टर के पास तुरंत जाएँ और नाक के बारे में बात करें। आपका डॉक्टर आपको सही राय देगा। भूल कर भी कभी पिंपल को ना छुएं, ना उसे फोड़ने की कोशिश करें। अच्छा खाना खाएं, तली भुनी चीज़ों से दूर रहें।
स्किन के साथ नाक की सफ़ाई का भी ध्यान रखें, लेकिन ज़बरदस्ती नाक को बार बार साफ़ करने की कोशिश ना करें, ना ही नाक के बालों को तोड़ने की कोशिश करें। नाक में बार बार उंगली ना डालें, हमेशा हाथ अच्छे से धोकर ही नाक को छुएं। धन्यवाद।